नमस्कार दोस्तों बाद फिर से स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं फिर से कुछ नए free courses के बारे में जिन courses को complete करने के बाद आपको उसका free of cost certificate मिल जाएगा तो यह जो courses जो हैं वो offer किये जा रहे हैं skill up की तरफ से by simply learn तो इसका link में description mention कर दोंगो तो उससे आप इस page पे redirect हो जाएंगे तो यहां पर आपको कुछ करना नहीं है आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है explore free courses इस पर हम लोग click कर देंगे जैसे इस पर हम लोग click करेंगे आप देख सकते हैं यहां पर सारी हमारी list आ जाएगी free courses क अलग-अलग यहां पर आप देख सकते हैं categories है data science and business analytics, cyber security, AI and machine learning, software development, digital marketing, cloud computing, big data, project management, business and leadership तो इन किसी भी categories में से आप courses को select करके उसको free of cost करके उसका free certificate ले सकते हैं तो आज के इस वीडियो मैंने 10 courses यहां पर ऐसे short list की हैं जो कि बिल्कुल free of cost हैं और उनको complete करने के बाद आपको उसका free of cost certificate मिल जाएगा इन सभी courses का link में description में mention कर दूँगा तो आपने interest के हिसाब से किसी भी course को choose कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं सबसे पहला course हमारे सामने आता introduction to data analytics course learn data analytics for beginners तो यह course वो beginner level का हमारा होने वाला data analytics का तो जो लोग भी data analytics course में interested हैं beginner level से बिल्कुल सीखना चाहते हैं तो वो लोग इस course में enroll कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप बिल्कुल free लिखा हुआ है यानि यह course बिल्कुल हमारा free होने वाला है three hours का हमारा course होने वाला और course को complete करने पर आप देख सकते हैं आप लिखा हुआ है certificate of completion हमको यहां पर मिलेगा 90 days of access यानि कि इस course में enroll करने के बाद आप बार 90 days जो है वो रहेंगे इस course को complete करने के लिए इस course में आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा types of data analytics swarm plots data science methodologies frequency distribution plots data visualization analytics adoption framework what you will learn in data analytics for beginner तो यह चीज़ें आपको इस course में सीखने को मिलेंगी और जैसे इस course को आप कुछी तरह से complete कर लोगे तो कुछ इस तरीकी का certificate यहां से आपको course complete करने के बाद मिल जाएगा इसके लिए करना आपको क्या होगा कि सबसे पहले यहां पर आपको अपना account क्रेट करना होगा उसके बादा किसी भी course में enroll कर सकते हैं मिल जाएगा इस course में आपको क्या क्या चीज़े सीखने को मिलेंगी exploratory data analysis inferential statistics supervised and unsupervised learning descriptive statistics model building and fine tuning natural language processing यह तब चीज़ें आपको इस course में सीखने को मिलेंगी और यहां भी आपको 90 days का इस course का access मिलेगा जिसमें आपको इस course को complete करना होगा और course complete करने के बाद आप कुछ इस तरीके का certificate मिल जाएगा थर्ड को समारा है business intelligence fundamentals यह भी हमारा जो है वह beginner level का आप दिख सकते हैं course हमारा होने वाला है और इसको भी आप free में कर सकते हैं यह course हमारा 10 hours का होने वाला है और इस course को और course complete करने के बाद यहां से भी आपको इसका certificate मिल जाएगा थर्ड कोर्स हमारा है introduction to data visualization learn data visualization basics for free यह course भी आप देख सकते हैं हमारा beginner level का होने वाला है और यहां पर आपको data visualization के बारे में बिल्कुल starting से बताया जाएगा और यह course भी बिल्कुल free आप देख सकते हैं 9 hours का हमारा यह course होने वाला और course को complete करने पर आपको इसका certificate मिल जाएगा इस course में आपको data visualization principles के के बारे में आपको सीखने को मिलेगा Communicative data driving finding के बारे में उसको सीखने को मिलेगा और course complete करने पर आपको इसका certificate मिल जाएगा फिफ्थ कोर्स हमारे सामने आता है introduction to cyber security यह भी हमारा beginner level का course होने वाला है इसमें आपको cyber security के बारे में सीखने को मिलेगा three hours का हमारा course होने वाला है और इस course को भी complete करने के बाद आपको इसका certificate मिल जाएगा और इस course में आपको cyber security के fundamentals सीखने को मिलेंगे mitigation के बारे में सीखने को मिलेगा secure architecture के बारे में सीखने को मिलेगा threat actors attack के बारे में आपको सीखने को यहाँ पे मिलेगा security policies and procedure wireless network इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर आपको सीखने को मिलेगा और course complete करने के बाद आपको इस तरीकी का certificate मिल जाएगा सिख्थ कोर्स हमारा है introduction to cloud security यह भी महारा beginner level का course होने वाला है और यहाँ पर आपको cloud security के बारे में सीखने को मिलेगा seven hours का यह course हमारा होने वाला और course को complete करने पर आपको इसका free of cost certificate मिल जाएगा और इस course में आपको cloud computing concepts के बारे में सीखने को मिलेगा risk management and analysis, business continuity, cloud architecture and design, disaster recovery, cloud infrastructure security के बारे में आपको सीखने को मिलेगा और इस course को भी complete करने के बारे में आपको कुछ इस तरीकी का certificate मिल जाएगा seventh course हमारे सामने आता है introduction to cyber crime यह भी मारा beginner level का course होने वाला और इसमें आपको cyber crime के बारे में सीखने को मिलेगा two hours का हमारा course होने वाला काफी short duration का हमारा यह course होने वाला है बहुत आसानी साब इस course को कर सकते हैं दो गंटे में और इसका भी आपको certificate मिल जाएगा इसमें आपको identifying different types of cyber attacks के बारे में सीखने को मिलेगा ways to prevent cyber crime कैसे हम लोग cyber crime को prevent कर सकते हैं कैसे इसको रोग सकते हैं इस course में आपको सीखने को मिलेगा और इस course को भी complete करने के बारे में आपको यहाँ पे इसका certificate free of cost मिल जाएगा इत्थ नंबर का course हमारे सामने आता है introduction to ethical hacking यह भी course भी हमारा beginner level को होने वाला और यहाँ पे आपको ethical hacking के बारे में सीखने को मिलेगा यह भी course हमारा two hours का होने वाला है और इसको भी complete करने के बाद आपको free of cost certificates का मिल जाएगा यहाँ पे आपको types of cyber attacks के बारे में सीखने को मिल और यह course काफी useful होने वाला cyber security engineers के लिए network security engineers के लिए और यहाँ पे भी आपको free of cost certificate इसका मिल जाएगा 9th course हमारे सामने आता introduction to artificial intelligence यानि की AI यहाँ पे भी आपको beginner level का यह course है two hours का यह course होने वाला है और इस course में आपको purpose of artificial intelligence technology के बारे में सीखने को मिलेगा supervised learning के बारे में आपको सीखने को मिलेगा unsupervised learning के बारे में आपको सीखने को मिलेगा concept of deep learning and machine learning workflow के बारे में आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा और यह course हमारा useful होने वाला developers के लिए analytics managers के लिए information architects के लिए analytics professionals के लिए और इस course को भी complete करने के बाद आपको इसका free of cost certificate कुछ इस इस नमबर का कोर्स हमारे सामने आता है machine learning, learn the basics of machine learning, यहाँ पे आपको machine learning के basics यहाँ पे आपको सीखने को मिलेंगे, intermediate level का है हमारा course होने वाला है, six hours का है हमारा course होने वाला और इस course को भी complete करने के बाद आपको इसका certificate मिल जाएगा, इस course में आपको supervised and unsupervised learning के बारे हम सीखने को मिलेगा, time series modeling के बारे हम सीखने को मिलेगा, linear and logistic regression के बारे हम आपको सीखने को मिलेगा, और भी बहुत चीज़े हैं आपको सीखने को मिलेंगे, और इस course को भी complete करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का certificate मिल जाएगा, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है त जिनकों की free में करके आप उसका free में certificate ले सकते हैं, इसका part 2 वीडियो में बनाऊंगा, जहां पर कुछ और courses में shortlist करके लाऊंगा, जिनकों की आप free में करके उसका भी free में certificate ले पाएंगे, I hope ये वीडिया आपको पसंद आई होगी, पसंद आए उसको और लों को भी आप share करें जैसे कि वो लोग भी ये free of cost, course को करके उसका free में certificate ले पाएं, thank you.